यशायाह भविश्वक्ता के पुस्तक अध्याय चटीस हिच्किया राजा के चवदवे वर्ष में अश्चूर के राजा सन्हे रीब ने यहुदा के सब गढ़वाले नगरों पर चड़ाई करके उनको ले लिया और अश्चूर के राजा ने रब शाके को बड़ी सिना देकर लाकिश में यरुश्लिम के पास हिच्किया राजा के विरुद्ध भेज दिया और वह उत्तरी पोखरे की नालिस के पास धोबियों के खेत की सड़क पर जाकर खड़ा हुआ तब हिलकिया का पुत्र इल्याकीम जो राज घ्याने में काम पर नियुकत था और शेबना जो मंत्री था और आसाप का पुत्र युवाह जो इतिहास का लेखक था ये तिनों उससे मिलने को बाहर गए रब शाके ने उनसे कहा हिचकिया से कहो कि महाराजा दिराज अर्शुर का राजा यो कहता है कि तू यह क्या भरोसा किये बैठा है मेरा कहना यह है कि युद्धे के लिए पराकरम और युकती केवल बात ही बात है अब तू किस पर भरोसा रखता है कि तूने मुझ से बलव किया है सुन तू तो उस कुछले हुए नरकट अर्थात मिस्र पर भरोसा रखता है उस पर यदि कोई टेक लगाए तो वह उसके हाथ में चूप कर छेद कर देगा मिस्र का राजा फिरोन उन सब के साथ ऐसा ही करता है जो उस पर भरोसा रखते है फिर यदि तू मुझसे कहे क कि हमारा भरोसा अपने परमिश्वर यहवा पर है तो क्या वह नहीं चाहे कि जिसके उचे स्थानों और वेदियों को ढढाकर हिचकिया ने यहुदा और येरुशलेम के लोगों से कहा कि तुम इस वेदि के सामने दंडवत किया करो इसलिए अब मेरे स्वामी अर्शुर के राजा के साथ वाचा बांद तब मैं तुझे दो हजार गोड़े दूँगा क्या तु उन पर सवार चढ़ा सकेगा कि नहीं फिर तु मेरे स्वामी के छोटे से छोटे करमचारिका भी कहा न मानकर क्यों रथो और सवारों के लिए मिस्रप पर भरोसा रखता है क्या मैंने यहुआ के बिना कहे इस तेश को उजाडने के लिए चढ़ाई की है यहुआ ने मुझे कहा है कि उस तेश पर चढ़ाई करके उसे उजाड़ दे तब इल्याकिम और शेबना और युआहा ने रभ शाके से कहा अपने दासों से अरामी भाशा में बाते कर क्योंकि हम उसे सम वा तेरे ही पास ये बाते कहने को भीजा है क्या उसने मुझे उन लोगों के पास नहीं भेजा जो शेहर पनाहा पर बैठे है इसलिए कि तुम्हारे संग उनको भी अपनी विश्टा खाना और अपना मुत्र पीना पड़े तब रभ शाके ने खड़ा होकर यहुदी भाश में उचे शब्दे से कहा महाराजा दिराज अश्चुर के राजा की बाते सुनो राजा यो कहता है कि हिच्किया तुमको धोखा न दे क्योंकि वह तुम्हें बचा न सकेगा और ऐसा न हो कि हिच्किया तुमसे यह कहकर भी भुलवा दे कि यहोवा निश्चे हमको बचाए और यह नगर अर्शुर के राजा के वश में न पढ़ेगा, हिचकिया की बात मत सुनो, अर्शुर का राजा कहता है कि भेट भेज कर मुझे प्रसन न करो और मेरे पास निकलाओ, तब तुम अपनी अपनी दाखलता और अंजिर के रुक्ष के फल खापाओंगे, और अपने कुंड़ का पानी पिया करोगे, फिर मैं आकर तुमको ऐसे देश में ले जाओंगा, जो तुम्हारे देश के समान, अनाज और नए दाखमधू का देश, रोटी और दाख भाईयों का देश है, ऐसा न हो कि हिचकिया है, यह कैकर तुमको बहिकाए कि यहवा हमको क्या और जातियों के देवताओं ने अपने अपने देश को अशूर के राजा के हाथ से बचाया है, हमात और अरपात के देवता कहा रहे, सपरवयम के देवता कहा रहे, क्या उन्होंने शोमरून को मेरे हाथ से बचाया, देश देश के सब देवताओं में से ऐसा कौन है, जिसने अपने देश को मेरे हाथ से बचाया हो, फिर क्या यहवा येरुशलेम को मेरे हाथ से बचाएगा, परंतु वे चुप रहे, और उसके उत्तर में एक भी बात न कही, क्योंकि राजा की ऐसी आग्या थी, कि उसको उत्तर न देना, तब हिलकिहा का पुत्र इल्याकिम जो राजगराने के काम पर नियुक्त था, और श्रिबना जो मंत्री था, और आसा का पुत्र युआह जो इत्यास का लेकत था, इन्होंने हिचके के पास वस्तर फाड़े हुए जाकर रबशाके की बाते कह सुनाई,